हरती माता हम इसे कहते हैं भारत माता यहां देवियों का नाम पहले लिया जाता है तो कैसे नेरेटिव बदला जाता है कि इस देश की महिलाओं का दिमाग खराब कर दो देश अपने आप खतम हो जाएगा साउथ अफरीका की एक बहुत बड़ी युनिवर्सिटी में कहा गया था कि किसी भी देश को बरबाद करने के लिए वहाँ पे बम बारुद गोला असला दागने की मिसाईल दागने की जरुरत है ही नहीं आप उस देश की सामाजिक व्यवस्था सांस्कृतिक व्यवस्था से 25 वर्ष तक की बच्चियों को बिगाडने का काम बॉलीवूड अपने टीवी सीरियल के माध्यम से करता है 25 से 35 वर्ष की शादी शुदा महिलाओं का जीवन और उनके परिवार को बरबाद करने का काम एकता कपूर जैसी महिलाए अपने टीवी सीरियल के माध्यम से करती है और जो नौकरी करती हुई बहन बेट या महीला है जो की वर्किंग विमेन है उनका दिमाग खराब करने का काम यह OTT प्लेटफॉर्म्स अपने वेब सीरीज के माध्यम से करता है कैसे करता है मैं शंशिप में एक उधारन देकर आपके समक्ष रखूंगी और बहुत जरूरी है कि जब हम तो एक साधारन व्यक्ती है हम संसारिक जीवन में रहते हैं लेकिन यहाँ पर जो उपस्तित हमारे संदगन हैं महंदगन हैं इनके बहुत बड़ा फॉलॉर्स ग्रू जाहेंगे कि कैसे करते हैं यह फिल्म बनाते हैं 25 वर्ष की तक की बच्चियों को कैसे बिगाडना है हिंदू के परिवारों को बिगाडने के तोडने के शड़ी अंत्र चल रहा है और सिर्फ एक हिंदू को नहीं खराब करना है उसके पूरे के पूरे कुटूंब को बरब हमारी क्योंकि दीदी भी यहां उपस्ती थे जो कि सेंसर बोर्ड में सदस्या है तो हम इतना उनसे विंती करेंगे कि हमारी यह बात भी उन तक पहुंचाएं systematically यह फिल्मों में लड़की दिखाएंगे हिंदू की लड़का दिखाएंगे मिया भाई का और उसमें भी दिखाएंगे कि वो लड़का चाहे अनपढ़ हो चाहे गवार हो चाहे आतंकवादी हो चाहे पंचर चाप हो और वो हिंदू की लड़की चाहे कितनी पड़ी लेकिन उसका परीवार जो है वो रूठी वादी है वो रिग्रेसिव है और उसके सामने यदि वो घोडा भी चला रहा है खच्च ट्टू भी चला है तो वो बड़ा प्रोग्र्रीव है वो बड़ा संस्कारी हैं कैसे करते हैं ये फिलम बनाते हैं अतरंगीरे अतरंगीरे film मे जो कि आज की युवा बच्चियों का लेटेस्ट क्रश है सारा अली खान हीरोईन लेते हैं हमारी युवा बच्ची इसको फॉलो करती है उसमें ये दिखाते हैं कि सारा अली खान जो एक मुस्लिम लड़के के प्यार में पड़ जाती है तो heroine पूछती है, hero को के तुम्हारी love story बताओ, तो वो कहता है कि कल मेरी शादी होने वाली है, और love story तो मेरी love story है, कि मैंने बचपन से जिस लड़की से प्यार किया, जिसके साथ पढ़ाई की, जिसके साथ मैं बढ़ा हुआ, उसी लड़की से मेरी बचपन की मित्र जो मेरे समाज की है, जो मेरे गाओं की है, उसके साथ ही मेरी शादी होने वाली है, तो वो heroine कहती है, अरे ये और कोई love story है, ये love story नहीं हो सकती, तो hero पूछता है, तो फिर क्या हो सकती है love story, तो वो कहती है कि मैंने एक मुस्लिम लड़के से प्यार किया है, मैं ठाकुरों की की हूँ, पूरा समाज, पूरा घर, पूरा परिवार मेरे खिलाफे, और मैं उन सब को ठोकर मार कर, उनकी भावनाओं को ठोकर मार कर, अभी ट्रेन में बैठ कर भाग रही हूँ उस लड़के से शादी करने के लिए, और वो heroine वहाँ पे dialogue देती है, कि love story तो मेरी love story है, कि म पृत व्यक्ति के लिए, तब वो आकरशन में ये सोचती है, कि हिंदू होके हिंदू boyfriend नहीं रखना, हिंदू होके हिंदू से प्यार नहीं करना, आप इतिहास में छपेगी, आपकी love story तभी बनेगी, जब आप किसी मिया भाई से प्यार करेगी और उस से शादी करेगी, त और आज देखो कि क्यों समाज में love जिहाद के इत्ते case बनेगी और उसका सबसे बड़ा और मुख्यकारन Bollywood है, क्योंकि इन Bollywood वालों ने हमारी बेटियों को हादी रानी और रानी चिन्नमा रानी अबबका नहीं दिखाया, इन Bollywood वालों ने हमारी बेटियों को करीना ख उड़ावत पर क्यों नहीं बनाते हैं, मैं आपको उनकी कथा शॉट में करती हूँ, कि राजा रावत का शादी जो होता है वो हदीरानी से होता है, मेवाड के राजा है, और और औरंग जेब की सेना आकरमन करने आती है, और जब औरंग जेब की सेना आती है, तो राजा र भूमी की रक्षा के लिए इस धर्म की रक्षा के लिए आप युद्ध भूमी में जाए और आप मेरी चिंता मत करना यदि आप बलिदान भी हो जाओंगे तो मैं प्राउडली अपने आपको आपकी विद्वा कहूंगी तब तब राजा रावत युद्ध लड़ने जाते है युद्ध भूमी में राजा रावत जी को हादी राणी की बहुत याद आती है क्योंकि नई-नई शादी हुई होती है तो नई-ई दुलन को छोड़ के आये होते हैं दूद भी बड़ा टेंशन में आगया कि ये युद्ध भूमी में बैठे और इनको हादी रानी के याद आ रही है, ये युद्ध लडएंगे कैसे और जीतेंगे कैसे, पर वो दूद्ध डरते डरते पहुचा रानी सा के पास, और राणी सा को कहता है कि राजा रावत जी ने आपकी एक निशानी मंगा ये उनको आपकी बहुत याद आ रही है तो राणी सा बहुत क्रोडित हो जाते कि ये मेरा पती कैसा ये युद लड़ेगा कैसे औरंग जीब की इती बड़ी विशाल सैना यदि जहां युद भूमी में बैटकर उसको रंग निती बनानी है वहाँ वो मेरी निशानी मंगवारा है तब हमारी हादी राणी क्रोडित ह होती है हाथ में तलवार लेती है अपनी गर्दन काक्ती है थाल में सजा के दूथ को देती है और कहती है जा तेरे राजा को जाके दे दे ना मेरी निशानी तब तब वो दूथ युद भूमी में जाता है राजा जी को हादी रानी की निशानी यानि कि उनका कटा हुआ मु औरंग जेप से युद्ध जीतते हैं और जीतने के बाद राजा रावत वहीं युद्ध भूमी में अपना बलीदान देते अपनी गर्दन काटकर वहीं अपने जीवन का त्याग करते हैं यह है लव स्टोरी पर बॉली वोर इस पर फिल्म नहीं बनाएगी कि इतिहास चुरा पर बॉली वोर इसका इतियास हमारे समक्षाने नहीं देता अब रहा 25 से 35 वर्ष की महिला कैसे बिगारती एकता कपूर वही साड़ी टिपिकल ड्रेस टिपिकल गेट अप पीछे उसकी सीरियल में एकता कपूर की सीरियल में पीछे बहुत बड़ी अंबेमा की मुर्ती दि जो मर गया वो जिन्दा हो जाएगा फिर कंफ्यूज हो जाएगी किसके साथ जाओ दूसरे के साथ के चौते के साथ क्या हमारी भारती महिला है क्या हमारी हिंदू महिला है सबसे बड़ा फ्रशन यह है कि क्या हम चार चार पूरुशों के साथ अफेर करते हैं क्या यह हमार भारत सरकार स्यास इस भूमी पर खड़े होकर मैं निवेदन करती हूँ कि आप ऐसी महीलों के पदमश्री वापस लो क्योंकि ये महीला हिंदू परिवारों के मकान घर तोड़ने का काम कर रही है और तीसर और अंतिम नौकरी करने वाली बहनों का दिमाग कैसे खराब करना है तो OTT प्लेटफॉर्म के माध्यम से ये दिखाएंगे कि यदि आप नौकरी कर रही है तो आपके सास ससूर आपके पैर की जुती आपका पती आपके पैर की जुती बच्चा पैदा करने के लिए आपको किसी से शादी करने की जरुवत नहीं है आपको ससूराल व्यावस्था में रहने की जरुवत नहीं है और आप है फेमेनिस्ट और इस ट्रीवात का जंडा दिखा कर हमारी बहन बेटियों को एक हाथ में शराप का ग्लास दूसरे हाथ से सिगरेट फूको अंग्रेज सादवी रितंबरा दीदीमा फैमेनिजम का सबसे बड़ा उधारन हमारे समक्ष है रानी नाइका देवी रानी लक्षमी भाई हमारे लिए फैमेनिजम का सबसे बड़ा उधारन है तो यहां उपस्तित सभी मानुभवों से हम यही विंती करते हैं कि फिल्म के माद्यम से ड्रग्स, अशलीलता और गाली गलोच, ये दिखाने के सिवाए कुछ नहीं होता, तो हम सब मिलकर एक साथ एक आवाज उठाए कि इन चीजों का बंध होना बहुत जरूरी है, क्योंकि आने वाली पीडियों को बरबाद करने का काम, ये लोग अपने टीवी सीरियल और फिल्मों के माद्यम से कर रहे हैं, और क्योंकि शुर्वात भगवान राम जी के नाम से करी थी, तो अंद भी हम भगवान राम जी के नाम से करना चाहेंगे, कि कौन है राम राम जो है चेतना है बिंदू है बिंदू जिसे प्रसपुटित है तेज तेज जो की इस समस्ट श्रस्टी की रचना की कल्पना का हेतु है अनाम है अनाम जो है पंक्ती में प्रथम प्रथम है धर्म धैर्यकार